Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे इंडिया की जो टॉप सिक्योरिटी एजेंसी है उसके बारे में। इसका नाम है special protection group यानी SPG. तो इसका जो एकमात्र कार्य होता है यानी जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो होती है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को सिक्योर करना। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि it's responsibility for the जो safety and security of the prime minister और उसके जो इंटरमीडिएट फैमिली मेंबर है जो उसके साथ उसके ऑफिशियल रेजिडेंस पे रह रहे हैं उनकी होता है। और ये जो सिर्फ ना कि सिर्फ इंडिया में इनको प्रोटेक्ट करती है, अगर ये अब्रॉड में भी जाते हैं तो वहाँ भी प्रोटेक्ट करती है। और ये जो एजेंसी है ये बनाई गई थी 2 जून 1988 को। तो यहाँ पे जैसे इन्होंने बताया कि इसकी history क्या थी, मतलब इसको बनाने का जो कारण क्या था, लिखे कि जैसे कि जैसे 1981 से पहले जो प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी है उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो जस्ट इंडिया दिल्ली पुलिस थी, उसकी स्पेशल सिक्योरिटी को थी। यहाँ पे लिखे कि जो कि I D C P rank के होते हैं उनको होती थी। और जो ये इन्होंने अडॉप्ट किया था, ये जो मॉडल था उन्होंने यूनाइटेड किंगडम से अडॉप्ट किया था, जहाँ पे जो यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर है उनकी जो सिक्योरिटी है वो लंदन के पुलिस सर्विस के द्वारा ही की जाती है। इसके अलावा लिखा है कि जब इन्हें 1981 में एक स्पेशल टास्क फोर्स जो है उन्होंने बनाई जिसे जो प्रोवाइड करती थी आईबी जो है उन्हें प्रोवाइड करती थी, ट्रांसपोर्टेशन सिक्योरिटी जो है उन्हें आईबी प्रोवाइड करती थी जो मिनिस्टर की है अगर वो दिल्ली से बाहर जा रहे हैं तो उन्हें जो सिक्योरिटी प्रोवाइड जो उन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती थी प्राइम मिनिस्टर को, या तो वो एसटीएफ यानी स्पेशल टास्क फोर्स से कराई जाती थी या फिर इंटेलिजेंस ब्यूरो से। यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। बट इन्होंने लिखा है कि जैसे कि आपको पता होगा इंदिरा गांधी की जो हत्या हुई वो उसके दिल्ली पुलिस के जो उसके सिक्योरिटी के थे उन्होंने ही कर दी। तो उन्हें एक जो है लगा कि हाँ नहीं एक स्पेशल टास्क होना, एक स्पेशल फोर्स होनी चाहिए जो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर को है, जो प्राइम मिनिस्टर को है उसको मतलब पूरी की पूरी सुरक्षा प्रदान करे। तो उन्होंने जो है कि ये क्रिएट की SPG यानी special protection group जो है उन्होंने क्रिएट किया। Then यहाँ पे लिखे कि कब किया गया, इसका जो नाम है SPG का special protection group. और यहाँ पे अगर इसको जानकारी आपको चाहिए तो इन्होंने यहाँ पे इसकी Official website दे रखी है S P G dot N I C dot in. और इसका जो एनुअल बजट है ये है चार सौ उनतीस पॉइंट जीरो फाइव करोड़ रुपीज़ है। Then यहाँ पे दे रखे है ये कहाँ पे, सिर्फ इंडिया में ही है। और इसका जो हेडक्वार्टर है, जैसे कि आपको पता है कि ये न्यू दिल्ली में बनी, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो भी न्यू दिल्ली में ही है। तो ये कब बनी थी, यहाँ पे उन्होंने बताया कि ये फॉर्म की गई थी तो 8 अप्रैल 1985 को इसको जो है मतलब इसका लाया गया था एक्ट है। और जो ये क्रिएट हुई थी ये 2 जून 1988 को हुई थी। और इसमें जो अभी करंटली एम्प्लॉयज़ हैं वो लिखा है कि 3000 एक्टिव पर्सनल हैं। इनका जो मोटो है ये तीन उस पर काम करते हैं, ब्रेवरी, डेडिकेशन एंड सिक्योरिटी। अभी जो इसके प्रेजेंट एजेंसी एग्जीक्यूटिव है वो है Arun Kumar Sinha, IPS director SPG. यहाँ पे लिखा है कि जो भी इनकी सिलेक्शन है SPG कमांडो की सिलेक्शन कैसे होती है, इनको जो है डायरेक्ट रिक्वायरमेंट नहीं किया जा सकता है। इन्हें जो यहाँ पे इनकी एजेंसीज है लाइक आईपीएस, इंडियन पुलिस फोर्स या फिर सीआईएसएफ या बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स या फिर CRPF, central reserve police force, इनमें से जो है इन्हें रिक्वायरमेंट किया जाता है। जो इसमें से इनमें होते हैं उन्हें लिया जाता है। Just like SSB selection process उनका होता है, उन्हें तीन प्रोसेस से होता है, मतलब उन्हें तीन क्राइटेरिया देखे तीन राउंड जो है क्लियर करने होते हैं। फर्स्ट इनका होता है पीआई, देन लिखा है कि सेकंड, नेक्स्ट लिखा है कि फिजिकल टेस्ट होता है। फर्स्ट स्टेज होती है जो सिलेक्शन प्रोसेस की, इनके लिखा है कि इनका पीआई मतलब पर्सनल इंटरव्यू होता है जो लेते हैं एन आईपीएस ऑफिसर रैंक के, या तो आईजी, एक आईजी लेते हैं, देन टू डिप्टी आईजी और जो टू है असिस्टेंट आईजी लेते हैं। इसका जो इंटरव्यू है पर्सनल इंटरव्यू है। इसके बाद जो है इनका फिजिकल टेस्ट होता है, फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, देन इनका रिटन टेस्ट होता है एंड उसके बाद एक साइकोलॉजिकल इवेल्यूएशन होता है। इनकी जो ट्रेनिंग होती है, लिखे कि जैसे कि आपको पता है कि इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर को सेव करना है, तो इनका जो काम होता है, इनका मतलब इन्हें जो पूरा ट्रेन किया जा सकता है, जैसे वन मैन आर्मी बनाया जाता है। और जो भी कैंडिडेट इसके लिए सिलेक्ट होते हैं उनका जो प्रोबेशन पीरियड होता है वो थ्री मंथ का होता है, जिसमें उनका जो थ्री मंथ का होगा उनका जो है वीकली टेस्ट होता है, उन्हें हर वीक एक वीकली टेस्ट देना पड़ता है। अगर वो इसमें क्लियर नहीं होते हैं तो उन्हें एक और चांस दिया जाता है, उन्हें नेक्स्ट बैच में अगर मतलब भेजा जाता है, बट स्टिल अगर वो इसे क्लियर नहीं कर पाते तो जो भी उनकी पेरेंट यूनिट है जहाँ से वो आए थे तो उनमें जो है वापस भेज दिया जाता है। और इसके अलावा जो SPG मेंबर है, जो SPG कमांडोज हैं, वो रेगुलरली मतलब वन ईयर के बाद चेंज होते रहते हैं, इनका जो है एक यूनिट से दूसरी यूनिट में ट्रांसफर होता रहता है। देन यहाँ पे इन्होंने बताया कि रेजिग्नेशन या फिर इनकी जो क्या इनका रहता है, लिखे कि जो भी मेंबर है SPG कमांडो में होते हैं ना तो वो अपने जो भी उनका है उससे रेजिग्नेशन दे सकते हैं, ना ही उन्हें जो है उनकी ड्यूटी से टर्मिनेट किया जा सकता है कि हाँ उन्हें ना ही वो इस पर रह के कोई भी ऐसी छुट्टी वगैरह ले सकते हैं कि हाँ अगर उन्हें छुट्टी है तो ऐसा कुछ भी उन्हें नहीं मिलता है। उन्हें लिखा है कि अगर उन्हें मतलब कुछ भी ऐसा चाहिए तो उन्हें previous permission in writing of the prescribe authority को देनी पड़ती है तभी होता है, अदरवाइज उनका ना तो वो अपने डेजिग्नेशन से, क्योंकि उनकी जो जॉब रहती है या उनका जो भी उनकी होती है वो वन ईयर की होती है, ना तो वो इस ड्यूरेशन में अपनी कोई छुट्टी ले सकते हैं। और ये जो इनकी जॉब रहती है ट्वेंटी फोर आवर्स की रहती है। देन लिखे कि अगर जो भी लिखा है एज प्रीवियस SPG पर्सनल है, अगर उन्हें लगता है कि हाँ वन ईयर के बाद जो ऑटोमेटिक है इसकी जो मतलब उन्हें भेज दिया जाता है पेरेंट यूनिट कंप्लीट होने के बाद, उनकी जो वन ईयर की ट्रेनिंग हो जाती है, जो भी इनकी सिलेक्शन है उसके बाद उनकी जैसे ही वन ईयर कंप्लीट हो जाता है तो उनकी जो पेरेंट यूनिट है उसमें वापस भेज दिया जाता है। और जो भी वैकेंसी लिस्ट है जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा क्रिएट की जाती है और जो इनकी यूनिट्स है उनमें भेज दी जाती है। यहाँ पे इन्होंने बताएंगे कि जो सैलरी है एक SPG कमांडो है उसकी सैलरी क्या रहती है। यहाँ पे इन्होंने बताया कि उसकी जो सैलरी होती है वो यहाँ पे दिया हुआ है कि चौरासी हज़ार दो सौ छत्तीस से लेके दो लाख उनतालीस हज़ार चार सौ सत्तावन के बीच रहती है। उनका जो बोनस है ये अप्रॉक्सीमेट इतना रहता है, प्रॉफिट शेयरिंग इतना रहता है, यानी जो उनकी टोटल पे है वो चौरासी हज़ार दो सौ छत्तीस से लेके दो लाख चवालीस हज़ार छः सौ बत्तीस के बीच में रहती है। इसके अलावा जो SPG कमांडो है, जैसे कि SPG आपको बताया था तो इसकी ब्रांचेज है अलग अलग है, जैसे इन्होंने बताया था कि एक से दूसरे में ट्रांसफर होते रहते हैं। तो फर्स्ट है ऑपरेशन, Then next है इनकी ट्रेनिंग, नेक्स्ट है इनकी intelligence and tours and administration. इनका जो काम रहता है वो अलग अलग रहता है। इनके जैसे यहाँ पे दिया गया है कि ऑपरेशन का क्या काम होता है, in operation branch there are सब, उनका जो है communication wing and technical wing and transport wing से रिलेटेड काम रहता है, उसके साथ डील करता है। देन जो ट्रेनिंग है वो डील करता है physical efficiency, marksmanship and anti सोच चेक, या इसके अलावा अगर उन्हें कुछ लगता है कि हाँ, देन यहाँ पे इंटेलिजेंस एंड टूर्स वो करता है, कोई भी ऐसी उन्हें कहीं पे लग रहा है कि हाँ चेतावनी है, कुछ भी ऐसा है, या इंटेलिजेंस ब्यूरो इससे रिलेटेड वो इसके साथ करता है, कहीं टूर्स वगैरह या कोई अदर है वो इनसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ डील करता है। नेक्स्ट है एडमिनिस्ट्रेशन, ये करता है ह्यूमन रिसोर्सेज या फाइनेंस या प्रोक्योरमेंट या फिर अदर रिलेटेड मैटर, जो इससे रिलेटेड मैटर है ये उनके साथ डील करता है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि कब इन्हें लग, कब क्रिएट की गई, इन्होंने लिखा है कि जो स्पेशल प्रोटेक्शन ये special protection group है ये कैप, इंडिया कैपिटल में जो है न्यू दिल्ली में 2 जून 1988 को क्रिएट किया गया था और ये किया गया था एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा। देन लिखा है कि अगर ये जैसे कि आपको पता है कि न्यू दिल्ली में इसकी कंस्ट्रक्शन हुई है तो इसका ऑटोमेटिकली जो हेडक्वार्टर है वो भी न्यू दिल्ली में ही है। देन लिखे कि इनका जो काम रहता है कि हाँ स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स का उनका मेन काम जो रहता है जो भी है ट्वेंटी फोर आवर सिक्योरिटी देना, जिनको SPG प्रोटेक्शन दी जाती है। और ये SPG प्रोटेक्शन दी किन्हें जाती है, पहले दी जाती थी ये प्राइम मिनिस्टर को या फिर कोई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर था उसकी फैमिली को पाँच ईयर के लिए दी जाती थी, या कोई ऐसा जो माँगता हो, जैसे कि सोनिया गांधी और उसकी, आ, उसके चिल्ड्रन को दी गई थी, क्योंकि जो उनके फैमिली मेम्बर्स थे जिसकी आपको पता है इंदिरा गांधी एंड राजीव गांधी की डेथ हो गई थी, तो उन्हें ट्वेंटी एट ईयर्स तक के लिए दी गई थी उनकी जो 1991 से 2019 तक, तो उनकी अब तो वापस ले ली गई है। अभी जो ये करंटली में दी जाती है सिर्फ जो है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को दी जाती है। तो लिखे कि क्या क्या उनकी मतलब क्या क्या उनके फीचर्स होते हैं कि हाँ Special Protection Group के लिखे कि उन्हें जो भी सिलेक्टेड किया जाता है उन्हें प्राइम मिनिस्टर के साथ है चौबीस घंटे रहना होता है, जहाँ भी वो जाएँगे उनके वहीं पे रहने होगा, वहीं पे उनके साथ रहना होगा उनकी प्रोटेक्शन के लिए। इसके लिए जो SPG कमांडो है वो ब्लैक कोट पहनते हैं, उनके पास एक ऑटोमेटिक गन होता है जिससे वो एक राउंड में काफ़ी सारे फायर कर सकते हैं। देन ये जो गन उनकी कहलाती है एफ एन एफ असॉल्ट राइफल कहलाती है। इसके अलावा जो है जो भी SPG commandos है वो अपनी आंखों पर एक काला चश्मा पहनते हैं। ये सिर्फ फैशन के लिए नहीं, जस्ट इनका ये इनका एकमात्र मोटो ये होता है कि किसी को ये ना पता लगे कि ये कहाँ देख रहे हैं, क्योंकि ब्लैक चश्मे में नहीं देख सकते, तो इनका एकमात्र जस्ट यही रहता है कि हाँ कोई इन पे कहाँ, इनको पता लग जाता है कि किसकी कहाँ पर नजर है। देन यहाँ पे है कि वो जो है SPG कमांडो है वो बुलेट प्रूफ जैकेट रख पहनते हैं अपने स्टमक के पास, ताकि जो एनिमी है उनको जो भी दुश्मन है उन पे राउंड वगैरह करे तो उन्हें कोई भी ऐसा नुकसान ना हो। इसके अलावा जो हैंड ग्लव्स पहनते हैं ताकि उनकी जो भी कुछ भी ऐसा जो है उनकी खरोंची वगैरह ना आए उनके हाथों पे। जैसे ये इन्होंने दिया हुआ है कि इनका है ईयर प्लग पहने होते हैं कम्युनिकेशन के लिए उन्होंने पहनने होते हैं ऑटोमेटिकली जो उन्होंने कान में किए होते हैं। इसके अलावा उनके यहाँ पे दे रखे गॉगल्स पहने हुए हैं, ये उनके पास गन है। देन यहाँ पे उन्होंने दे रखे ये सारा का सारा उन्होंने दे रखे हैं उनके शूज़ वगैरह की हाँ क्या है क्या नहीं है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देन वेपन्स ये यूज़ करते हैं इन्होंने, जैसे यहाँ पे लिस्ट बताई है कि इनके पास कई तरह के होते हैं बट उनमें से कुछ ये हैं। यहाँ पे इन्होंने जो हमने बताया है कि हाँ SPG मतलब Special Protection Group, आईजी मतलब intelligence bureau, IPS Indian police service, SPR, SRPF Central Reserve Police Force, S C I S F Central Industrial Security Force and B S F Border Security Force, I G Inspector General and P I personal interview. अगर आपको लगता है कि कहीं पे नहीं पता लग रहा है तो ये एब्रीविएशन जो है एंड में दी गई है, आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी Official website पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।